हेलो दोस्तों, मैं दीपक यादव स्वागत करता हूं आपका हमारे चैनल THE_MLT_WORLD में। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं RBC indices यानी रेड ब्लड सेल इंडाइसिस क्या होता है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करे वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों, ये जो RBC indices होता है ये हमारे रेड ब्लड सेल्स के साइज़ को मेज़र करता है, शेप को मेज़र करता है और आरबीसी की क्वालिटी को मेज़र करता है। और दोस्तों, ये जो आरबीसी होता है इसको एरिथ्रोसाइट्स भी कहा जाता है, जिसका काम होता है ऑक्सीजन को कैरी करना हमारे लंग्स से पूरे शरीर के अंदर। ये होता है फंक्शन आरबीसी का। और दोस्तों, ये जो रेड ब्लड सेल इंडाइसिस होता है ये पार्ट होता है कंप्लीट ब्लड काउंट यानी सीबीसी टेस्ट का, जो मदद करता है डायग्नोस करने में, जो कॉज करता है एनीमिया को। एनीमिया वो कंडीशन होती है जिसमें बहुत कम मौजूद होते हैं रेड ब्लड सेल्स। और दोस्तों, ये जो रेड सेल इंडाइसिस होती है ये बहुत ही वैल्यूएबल होती है एनीमियाज की मॉर्फोलॉजी क्लासिफिकेशन के लिए। और ये जो RBC indices होती है ये मेज़र करता है आरबीसीज की फिजिकल करैक्टरिस्टिक्स को। और दोस्तों, mean corpuscular volume, mean corpuscular haemoglobin और मीन कॉर्पस्कुलर हीमोग्लोबिन कंसंट्रेशन को सबसे पहले इंट्रोड्यूस करने वाले इंसान का नाम था विंट्रोब, जिन्होंने उन्नीस सौ उनतीस यानी 1929 में डिफाइन किया था साइज़ और haemoglobin content red blood cells का। आइए दोस्तों, अब हम जानते हैं कि RBC indices में कौन-कौन से टेस्ट आते हैं और उनकी नॉर्मल रेंज क्या होती है। तो दोस्तों, RBC indices के अंदर सबसे पहले आता है हीमोग्लोबिन, जिसका नॉर्मल रेंज 13.0 से लेके 17.0 ग्राम पर डेसीलीटर होता है। ये हमारे शरीर में खून की मात्रा को बताता है। दूसरा आता है आरबीसी, जिसे रेड ब्लड सेल्स कहते हैं और जिसका दूसरा नाम एरिथ्रोसाइट्स होता है। इसका नॉर्मल रेंज 4.5 से लेकर 5.5 मिलियन पर क्यूबिक मिलीमीटर होता है। और तीसरा है एचसीटी, जिसे हेमेटोक्रिट कहते हैं और इसको पीसीवी भी कहा जाता है। इसकी नॉर्मल रेंज होती है 40 से लेकर 50% तक। फिर आता है एमसीवी, जिसे मीन कॉर्पस्कुलर वॉल्यूम कहा जाता है। इसका नॉर्मल रेंज 83 से लेकर 101 फेमटोलीटर होता है। फिर आता है एमसीएच, जिसे मीन सेल हीमोग्लोबिन कहा जाता है, जिसका नॉर्मल रेंज होता है 27 से लेकर 32 पिकोग्राम। फिर इसमें आता है एमसीएचसी, जिसका नॉर्मल रेंज 31.5 से लेकर 34.5 ग्राम पर डेसीलीटर होता है। उसके बाद आता है आरडीडब्ल्यू सीवी, इसका नॉर्मल रेंज 11.6 से लेकर 14% तक होता है। और दोस्तों, अगर आरडीडब्ल्यू का लेवल हाई रहता है तो वो मैक्रोसिटिक एनीमिया को दर्शाता है, बताता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस खाली इतना ही। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।